देख रहे हैं इंज्या नियूस आपके साथ मैं हूँ चुत्रा चुपाथी बड़ी खबर के साथ इस बुलिटिन के शुरुआत हम करेंगे नरींद्र मोदी के मंत्री मंडल को लेकर मंथन जारी है बी जेपी महासचे वामिश शा और जेपी निड़ा मोदी से मिलने गुजराद भवन पहुंच चुके हैं वही मंत्री मंडल को लेकर अब नया फॉर्मूला भी सामने आया है सुत्रों के हवाले से खबर है कि मोदी के मंत्री मंडल में 22 से 25 क्याबिनेट मंत्री हो सकते हैं राज्यों में 12 सांसदों पर एक क्याबिनेट मंत्री का पद मिलेगा जबकि 4 सांसदों पर एक राज्य मंत्री का पद मिलेगा एहम मंत्रालियों जैसे रेलवे, इंट्रास्ट्रक्चर और वित जैसे मंत्रालियों में एक टेक्नो क्रेट राज्य मंत्री होगा जबके हर मंत्राले को 28 एक्सपर्ट की टीम मदद करेगी सुत्रों से ये भी जानकारी मिली है कि मोदी सरकार में जी ओएम की परंपरा नहीं होगी आपको बता दें इसके पहले यूपिये में जी ओएम ग्रुप आफ मिनिस्टर्स की परंपरा थी काफी एहन रणे लेने के जिम्मदारी सौपी गए थी उन्हें लेकिन अब तक कोई भी बड़ा फैसला यूपिये सरकार के दुरान जी ओएम ने नहीं लिया इसी वज़़े से माने ये जा रहा है कि उसे खत्म किया जा सकता है और इस वक्त हम सीधे रुक करेंगे गुजराद भवन का जहां से इस वक्त हमारे समबाद दाता यतिंद्र शर्मा जुट चुके हैं यतिंद्र दोदो दिगज नेता पहुँचे हुए हैं किन बातों को लेकर मंतन चल रहा है अंदर पहुचे हैं वो केबल शपत गरंड समारु की जो तैयारियां जो इन्वीटेशन भीज़े जा रहे हैं उनको उनकी जानकारी देने के लिए और वो साजा है जानकारी वो करने के लिए आपर पहुचे हैं कि जेपी नड़ा को मुखे तोर पर फिलाल जिम्मेदारी दी गई है कि जो तैयारियां हैं जो पार्टी की तरफ से जो इन्वीटेशन जाने हैं जो गैस्ट हैं उन सब के पास समय से वो इन्वीटेशन पहुच्छा राष्टपती वबन से वो कौर्डिनेशन करें और साथ ही उनको लाने ले जाने की जो वेवस्ता हो सकती है गेश्ट के लिए वो तमाम वेवस्ता हैं जेपी नड़ा को सोपी गई हैं और वो यहाँ पर उसी सम्मन्द में बैठक करने पहुचे हैं लेकिन फिलाल कल एक मेराथन बैठक गुजरात वबन में होई थी जिसमें अरुन जेटली, नितिन गडकरी, राजनात और नरेंदर मोदी काफी देर तक बैठे थे और उसमें एक स्वरूप तयार किया गया कि किस तरह का मोदी सरकार का मोदी मंद्री मंडल का स्वरूप रहना चाहिए उसमें साब तोर पर जहां बिनिंग स्टेट्स हैं उनके बार जो साउथ या नौर्थ इस्ट में जितने भी स्टेट आते हैं वहाँ पर बिजेपी के कैंडिडेट्स ज्यादा संक्या में नहीं जीते हैं तो वहाँ पर 12 MPs के उपर एक कैबिनेट का फॉर्मूला फिट नहीं बटेगा जैसे उत्राखंड या हिमाचल में केबल 4 और 5 MP ह तो वहाँ पर भी एक फॉर्मूला फिट नहीं बटेगा तो यहाँ पर के कैबिनेट दिया जाए या M.O.S. दिया जाए या बाद में आज या कल में बैठकर तैय कर लिया जाए जाए या पर राज्यों के हिसाब से इसे लागू किया जाएगा चितरा अभी तक जो कल की बैठक होई थी तो उसमें तमाम जितने भी सांसत चाहएं बीजेपी के हो या सही होगियों के हो उन सब के उपर यह फॉर्मूला लागू होगा लेकिन जो मैं पहले ही बता रहा हूँ कि साउथ ही जो साउथ जोन है क्योंकि जोन में कुछ प्रद चाहब से उनके लिए आज या कल में एक अलग फॉर्मूला तया होगा वहां पर तया कि वहां पर कितने पर एक कैविनिट दिया जाए या कितने पर एमोस दिया जाए क्योंकि अगर उडिसा की मैं बात करूं तो उडिसा से एक एमपी बीजेपी का जीता है जोहलो राम तो वह ट्राइबल एरिये से भी आते हैं और एक मात्र बीजेपी के एमपी हैं उडिसा में तो क्या उनको एमोस दिया जाना चाहिए या कैविनिट दिया जाना चाहिए इस पर अलग से फैसला होगा ऐसा ही उत्तरा उत्राखंड और हिमाचल के सितिये वहां पर ज्यादा संख फॉर्मूला तयार किया जाएगा बिल्कुल उत्राखंड के साथ ही कई और राज्यू भी हैं देखना यही होगा कि नया फॉर्मूला इस पर क्या आता है या तिन्दर हमारे साथ बने रहेंगे और उस वक्त